हर सुभा एक जैसी ही होती है कॉफी और क्रॉस वर्ड और हर रोज हालात बत्तर होते दिखते हैं मजहबों में टक्राव मौसम में बदलाव लगता है जैसे क्यामत आ ही गई है वैसे इन में से कोई चीज नहीं नहीं है हम हजारों सालों से दुनिया के अंध की भविश्यवानी करते आ रहे नौस्टर डमस से भी बहुत पहले बुक अफ रेविलेशन के जबाने से क्यामत के बारे में जो कुछ हम सुनते हैं उसने जैसे हमें जकर लिया है क्यामत की फिकर करना क्या इन्सान की फित्रत है और वो इसे जानना चाहता है या सच में एक दिन ऐसा होगा मैं निकल रहा हूँ एक नए सफर पर ये जानने के लिए कि तमाम धर्मों में अपॉकलिप्स यानि कि भविश्यवानी क्यों की गई है इस शैतान का एक इन्सानी नाम है जिसका नंबर है 666 जज्मेंट डे की सोच का आधार क्या है संस ओफ लाइट टक्राएंगे संस ओफ डाक्निस से हमारी प्राचीन भविश्यवानियों की गूंच हमारे बीश तो छडब चलती रहती है आज भी सुनाई देती है अगर ये लोग अभी पावर में आये तो ये दुनिया को जहन्नुम बना देंगे क्या हमारी काइनात का अंत वैसा ही होगा जैसा हम सोचते हैं या ये सिर्फ उपज है हमारे दिमाग की मेरी पहली मंजिल है जरूसलम ये आध्यात में केंद्र है जीऊस, क्रिश्चियन्स और मुस्लिम्स का इन तीनों धर्मों के भविश्चवानी है कि दुनिया के अंत में जरूसलम का एक अहम रोल होगा ये शहर लंबे समय से धार्मिक तनावों की वजा रहा है मैं यहाँ आया हूँ योरम हैजनी से मिलने जो जूडियाइज्म की पॉलिटिक्स और थियॉलोजी के एक्सपर्ट हैं मैं जानना चाहता हूँ कि इस यहर को पयामत से जोड़ कर क्यों देखा जाता है आप जो देख रहे हैं वो असल में एपी सेंटर है उनका जो एक गॉड को मानते हैं ठीक वहाँ पर वो है डोम ओफ दे रॉक वो जगह जहां से मुसलिम मानते हैं कि पैगंबर मोहमद जन्नत गए थे वो वही जगह है और वो है माउंट ओफ ओलिव्स और वहाँ नीचे है गिसेमेनी जहां जीजस अपने शिश्यों से मिलते थे और अफकोस ये है वेस्टन वाल प्लाजा दा होलियस श्राइन एन प्रेयर लोकेशन जुदेशम मानने वाले लोगों के लिए इस पूरे एरिया को कहते है टेंपल माउंट ये है वो टेंपल माउंट टेंपल पहले एक साथ मंजिल की इमारत थी जो इसके ठीक ऊपर थी जहां वो फ्लैट एरिया है जहां वो पेड है ठीक वहाँ पर 20 BC में King Herod the Great ने एक टेंपल बनवाया था जहां Jews अपने गौड की इबादत कर सके इसे ऐसे डिजाइन किया गया था कि ये हमेशा बुलंद रहे Herod ने कहा था कि हमें एक ऐसी शांदार बिल्डिंग बनाएंगे एक ऐसा स्ट्रक्चर जो पूरे Middle East या पूरे वर्ल्ड में नहीं होगी आप नीचे वो बड़े-बड़े पत्थर देख सकते हैं इनको Herodian Stones कहते हैं Jewish Temple to the One God उस माउंट के उपर बना था Islam और Christianity से पहले लेकिन 70 A.D. में Romans ने जरुसलम को लूटा और Temple को तबाह कर दी उसके बाद सदियों तक Jews उसके बचे हुए हिस्से के सामने प्रात्रा करते रहे जिसे कहते हैं Western या Wailing Wall तकरीबन 1900 साल बाद 1967 में ये जगा Jewish के हवाले करती गई नए इस्रेल को कायम हुए करीब सतर साल हो गए पर टेंपल फिर से क्यों नहीं बना दू वज़ा हैं एक की जूस तयार नहीं है और दूसरी की Muslims भी तयार नहीं है इस पूरे इलाके पर इस्रेल का मिलिट्री और पॉलिटिकल कंट्रोल है मगर इस्रेल ने वो उपर वाला टेंपल माउंट का इलाका Muslims को दे दिया हाला के मांट के ऊपर का हिस्सा जीवस की पहुंच से बाहर है मगर उसके नीचे वो पवित्र जगे हैं जो यूरम की माने तो क्यामत के बारे में जीविस नजरिये को समझने में मेरी मदद करेंगी यही वो जगह है जहां कोई इनसान दुनिया की सबसे holiest place के इतने करीब आ सकता है दुनिया की सबसे sacred जगह है यह वो कमरा है जहां साल में एक बार एक ही इनसान आ सकता है दा हाई प्रीस्ट अयोम की प्योर साल के सबसे holiest तिन वो पुकारते हैं God's name Orthodox Jews मानते हैं कि इस Temple के बिना उनके धार्मिक अधिकार अधूरे हैं इसलिए उनको उस दिन का इंतजार है जब उनका Temple फिर से बनेगा क्या कोई मसीह है जुडेजम में जुडेजम ने तो मसीह की शिरवात की है पर यह वैसे मसीह नहीं है जैसा लोग मानते है क्योंकि Christians जब मसीह की बात करते हैं तो वो डिवाइन होता है वो बात करते हैं कयामत के दिन की पर जुडेजम में मसीह एक इंसान है एक किंग है इस दुनिया के जो तमाम देशों के बीच अमन कायम करेंगे वही मसीह है और वो डिवाइन नहीं होंगे जुडेजम उन कई धर्मों में से एक है जिनकी सोच है कि दुनिया में एक दिन शान्ती होगी मगर इस जगह को देखकर जहां कई धर्म और संपरदाय हैं लगता नहीं कि शान्ती आएगी इस मौके पर टेंपल को फिर से बनाना बेशक अम के दौर का पैगाम तो नहीं लाएगा इस से इसलाम की कुछ सबसे पाक जगों की सूरत बिगड़ जाएगी असल में तो इस से कियामत को दावत देने वाली जंग चिट सकती है लेकिन खून खराबे से दुनिया का अंत होने की सोच नई नहीं है दो हजार साल पहले सभी जीवस को उम्मीद नहीं थी कि एक दिन अमन होगा एक जीविश सेक्ट तो दुनिया के खून खराबे वाले अंत में बहुत ज्यादा यकीन करता था आर्केयोलोजिस्ट जोडी मेगनेस मुझे डेड सी के किनारे लाई हैं जहां उनकी प्राचीन भविश्वानिया बहुत ही अच्छे तरीके से संबली हुई है वेल्कम तो कुमरान कुमरान? अच्छा अच्छा यहीं से वो स्क्रॉल्स मिले थे हैं न? बिल्कुल डेड सी स्क्रॉल्स उन ग्यारा केव्स में ही मिले जो इन क्लिफ्स में थे वो उनमें पहुंचे कैसे? वेल्ट यह उन लोगों ने केव्स में रखे थे जो कुमरान में ही रहते थे और एक जुईश सेक्ट से जुड़े थे इसी लड़ाई जो दुनिया का अंत करने वाली होगी यहां के बेहद खुश्क मौसम की बदौलत प्यामत पर लिखे गए उनके दस्तावेज दो हजार से ज्यादा सालों तक सही सरामत रहे तो चलिए ज़रा क्लिफ की एज से देखते हैं कि वहाँ नीचे क्या है? ओ मै गाड़ यह केव बहुत ही इंपॉर्टन्ट है इस केव से अलग अलग करीब साथ सो स्क्रोल्स मिले थे इंक्लिडिंग फ्राग्मेंट्स ओफ दे वार स्क्रॉल वोर्स्क्रोल अब यह क्या है? यह वोर्स्क्रोल है जिसमें 40 साल चलने वाली कियामत की लड़ाई का जिक्र है और उस स्क्रोल की एक फेमर्स लाइन के मताबिक एक जबरदस दवाही मचाने वाली लड़ाई होगी जिसमें टकराएंगे संस ओफ लाइट, संस ओफ डाक्निस से और इस ते आन्थ होगा हमेशा के लिए पापों का उन्होंने जिस लड़ाई की बात की थी वो क्या रेवोलीशन की कॉल जैसी थी? या फिर ये कोई माइथोलोजिकल एक्सपेक्टेशन जैसी थी? आप वाल्सक्रॉल पढ़ें तो उसमें एक इंट्रेस्टिंग बात ये है कि इसमें घुली मिली हैं जो असल है और हमारे हिसाब से फैंटिसी की बात है लड़ाई में उनको लीट कर रहे थे प्रीस्ट, उनके कपड़े भी प्रीस्ट वाले थे जबकि फैक्ट ये है कि वो बात कर रहे थे एंजिल्स की पाइटिंग इन दे मिथ और सोल्जर्स उसी तरह से लैस थे जैसे उस जमाने के सोल्जर्स हुआ करती थे तो हमारे सामने है एक ऐसा कॉम्बिनेशन जिसमें है एक असल चीज और साथ ही वो चीज़ें जो हमारे हिसाब से इमाजिनरी है कई दूसरे डूमसडे कल्ट्स की तरह ऐसी इन्स मानते थे कि कियामत का दिन आने वाला है और गौड से मिलने की तयारी में उन्होंने हर तरह की सावधानी बरती 68 एडी में सन्स ओफ डार्कनेस से उनके लड़ाई हुई वो रोमन्स थे हुकूमत के खिलाफ जीविश बगावत को कुचलने की अपनी मुहिम के तहर उन्होंने कुमरान और एसीन्स को नक्षे से मिटा दिया तो रोमन्स लड़ा के उस वक्त बस यहां से गुजर रहे थे रास्ते में वो मिल गए और खत्म कर दिया जे बिलकुल ठीक है रोमन्स बेसिकली पूरे इलाके पर कबजा करने निकले थे लेकिन अंधेरे की ताकतों से दुनिया का अंत करने वाली लड़ाई का खयाल एसीन्स के साथ मरा नहीं ये चुपके से एक दूसरे धर्म में जा पहुँचा जिसकी शुरुआत अभी हो ही रही थी वहां जाकर मैं पता लगाना चाहता हूँ कि क्रिस्टियन्स में दुनिया के खत्म होने की सोच शुरू कैसे हुई थी हंड्रेड एडी के आसपास लिखे गई एक मशूर किताब रेवेलेशन क्राइस्ट के विरोधियों के साथ होने वाली लड़ाई की विश्यवानी करती है कोई तो ऐसा माहिर हो जो शैतान का नंबर बताए क्योंकि ये नंबर किसी इंसान का है उसका नंबर है 666 मैं जानना चाहता हूँ कि मैं शैतान का नंबर कैलकुलेट कर सकता हूँ या नहीं मैं आया हूँ वैटिकन के पास बिब्लियोटेका कासानेटेंसी यहां मेरी मुलाखात होगी क्रिस्चियनिटी की एक एकसपर्ट से ये हैं किम हेंज आइज़न उन्होंने बताया कि उनके पास शैतान की पहचान उजागर करने वाला एक पक्का सबूत है तो बताईए ये सब क्या-क्या है वेल ये बुक उफ रेवलेशन के कुछ हिस्से है दबुक उफ रेवलेशन दबुक उफ देज्टी एक कयामत की ये भवेश्यवानी की किताब है इसमें काफी सारे सिंबल्स है मगर ये किताब काफी कुछ पॉलिटिकल है और ये पॉलिटिकल क्लेम भी करती है अबाउट दे कॉज अफ इवल या कहें बुराई का जिम्मेदार कौन है इस कोडिंग के बारे में बताएं क्योंकि जितना मैं इसे समझता हूँ एंटिक्राइस्ट को एक कोड दिया गया था था कि उसका नाम लेने की बजाए उसे हमेशा कोड से बुलाएं वैल इस बात पर काफी बहस हुई कि ये नंबर क्या है खासकर 666 इसका क्या मतलब है और ये बात मजबूती से रखी गई थी कि 666 नीरू के लिए है नीरो 54 से 68 AD तक रोम का राजा था तकरीबन उस वक्त जब शुरुआती क्रिश्चिन्स ने रोम पहुँचना शुरू ही किया था तो कैसे बनाती है आप ये 666 जिससे बनेगा नीरो जब आप अप्लाए करते हैं नियुमेरिकल वाल्यूज तो दे नेम काईजर नेरॉन तो उन नंबर्स को आड़ करने पर आता है 666 प्राचीन ग्रीक और हीब्रू में हर लेटर का एक नंबर होता है अगर हीब्रू में राजा नीरो के नाम काईजर नेरॉन के लेटर्स को जोड़ें तो टोटल बैठता है 666 लेकिन नीरो उन कई नामों में से एक है जिनका जोड 666 निकलता है किम मानती हैं कि एजिप्ट में आर्केयोलोजिकल खुदाई में मिली बुक ओफ रेवेलेशन की बाद की कौपी पक्का करती है कि शैतान नीरो ही है इन हिस्सों की इंट्रेस्टिंग चीज यह है कि इसमें दो अलग अलग नंबर्स हैं वो लेटर्स क्या है खी है 600, क्सी 60 और सिग्मा है 6666 यह यहां पर है कि योटा सिग्मा 616 जिसके उपर लाइन खिच्री है यह अलग क्यों है आपको शायद लगे कि यह नंबर इसके नीरो होने की पॉसिबिलिटी को खत्म कर देता है जबकि हैरानी की बात यह है कि यह नीरो की पहचान कन्फर्म करने में मदद भी कर सकता है क्योंकि यह वो ही नंबर होगा जो हमें नीरो को लाटिन के हिसाब से लिखने पर मिलेगा जो है नीरो काइसर एन के बिना लेटर एन का नंबर है 50 तो हम इसको तो हमें मिलता है नंबर 616 और यह वही आदमी है जी बिलकुल लेकिन शुरुवाती क्रिस्चन्स नीरो को एंटी क्राइस्ट क्यों बताते थे इसका जवाब देने के लिए किम मुझे लेकर आई है वेकिन के बीचों बीच सेंट पीटर्स स्क्वाइर में तो हमें पता है कि कोड 666 एंपरर नीरो के लिए है क्यों राजा नीरो से नफरत की काई वजहों में से एक थी उसका क्रिस्चन्स पर जुल्म करना तो यहां इस स्क्वेर में आपको एक चौकोर मिनार नजर आती है यह जो उसने सर्कस के मोड पर अपने खड़े होने के लि हां सर्कस यहीं पर होता था और यहीं होती थी चैरिट रेसेज, गेम्स, मगर बाद में उसने यहीं क्रिस्चन्स को सजा भी दी सो 64 में रोम में भयंकर आग लगी थी और सिटी काफे तभा हो गई थी अच्छा नीरो ने गुस्से में क्रिस्चन्स को इसका जिम्मदार थेराते हुए उसने बहुत सारे क्रिस्चन्स को मरवा डाला और जहां तक हमें पता है सर्कस की वो जगह यही है कहा जाता है नीरू ने उस इंसान को भी फांसी दे दी जिसे कई लोग रोम में चर्च की बुनियाद रखने वाला मानते हैं नाम था पीटर पीटर की कहानी बताती है उन्हें क्रॉस पर उल्टा लटकाया गया था और कुछ को आग लगा दी गई जलाया? हाँ महल में रोश्णी के लिए? इससे पता चलता है उससे इतनी नफरत क्यूं की जाती थी और आज यहां सेंट पीटर की याद में बसले का बना हुआ है ये उन्ही का चर्च है अजीब है इसी जगा पीटर ने चर्च की बुनियाद रखी थी हाँ, हैना ड्रमाटिक जिस पर पीटर को फांसी दी गई वो सलीब जहां मैं खड़ा हूँ उससे कुछ ही कदम दूर रहा होगा साफ है कि क्रिश्चन्स को नीरो से नफरत थी वो एंटी क्राइस्ट था उसके सुसाइट करने के बाद भी लोगों को लगता था कि उसमें इतनी ताकत है कि वो फिर से जिन्दा होकर हुकुमत चला सकता है तो उसके लिए एक सीक्रेट कोड रखना ज्यादा सेफ था लेकिन क्रिश्चन्स के लिए जिन हालात में वो तब रह रहे थे जज्मेंटे इतनी जल्दी आने वाला नहीं था क्यामत के बारे में क्रिश्चन सोच रूम के दमन से और कहरी हुई थी इस शैतानी सामराज्य ने जिरुसलम को तबाह कर दिया था और जीसिस के शुरुआती फॉलोवर्स पर जल्म किये थे लेकिन उसके बाद वो सोच एक दूसरे गुट के कुछ लोगों में पहुंच चुकी है इसका निशाना एक दूसरा शैतानी सामराज्य है और जिसने क्यामत में हम सब के निगले जाने का खत्रा पैदा कर दिया है मैं दुनिया के सफर पर निकला हूँ यह पता लगाने कि करोड़ों लोग दुनिया के अंत में यकीन क्यूं करते है मेरा सफर मुझे लाया है इसलाम के पास इसलाम एक अर्बी शब्द है जिसका मतलब है समरपड यानि सरेंडरेंस सब खुदा की रजा पर चोड़ना वही गौड जिसकी जिवस और क्रिस्चन इबादत करते हैं मुस्लिम्स से आमने सामने मिलकर मैंने जाना कि इसलाम का मकसद है लोग अमन के साथ रहें लेकिन आज खबरों को देख कर लगता है कि उन लोगों को माफ कर देना चाहिए जो इस सच्चाई से अंजान है मुस्लिम्स का एक छोटा सा गुट पश्चमी देशों के खिलाफ जंग छेड़े हुए है ISIS या ISIS और दूसरे आतंकी गुट मानते हैं कि गयामत की शुरुआत हो चुकी है इसकी वजह जानने के लिए मैं आया हूँ न्यू यॉक उस शक्ष से मिलने जो कभी कयामत बरपाने वाले एक इसलामी गुट का हाई लेवल रिक्रूटर था माजिद नवास को तब वरकलाया गया था जब वो एक टीनेजर थे और बिटिन में थे प्लीज मुझे बताएं उस रेडिकलाइजेशन के बारे में इसलामिजम और एक मजभब के बीच इसलाम में फर्क करना ज़रूरी है इसलामिजम से मेरा मतलब है सोसाइटी पर इसलाम का कोई भी वर्जिन थोपने की चाहत रखना है हाला कि मेरे दिमाग में आइडालिजी इसी तरह बठाई गई थी जैसे यही इसलाम हो मैं ब्रिटन में डुमेस्टिकली रेसिजम की एक बहुत खोन खराबे वाले हालात का सामना करते हुए बढ़ा हुआ था हैमर अटैक्स, मशेटी अटैक्स बाई नियो नाजजी जो लोग बहुत बुरे थे कई बार तो मैंने अपनी आँखों के सामने अपने दोस्तों को मरते देखा, मैं सिर्फ 15 का ही था मैं खुद को बाकी सुसाइटी से अलग देखने लगा था एक स्लामिस्ट रेक्रूटर ने उन हालात में मुझे में एक यंग एंगरी टीनेजर देखा और उस रेक्रूटर ने मेरा फाइदा उठा लिया मैंने हिज्बत तहरीर जॉइन कर लिया और उस ग्रूप में मैं 13 साल लीडर बन कर रहा था क्या वो अल्काइदा से जुडने की शुरूआत थी? हाँ, ये पहली इस्लामिस्ट और्गनाइजेशन है जिसने आज के जमाने में मजहभी खलीफा के फिर से पैदा होने की सोच को पॉपिलराइस किया जिस बात का दबा आज आइसिस करता है लेकिन मेरे ही फॉर्मर ग्रूप ने पहले इस टर्म को पॉपिलराइस किया था मैं एजिप्ट में रहा जहां मैं इस मकसद के लिए लोगों को रिक्रूट करता रहा बाद मैं मुझे 1 अफ मार्च 2002 को अरेस्ट कर लिया गया मुझे कायरो में स्टेट सिक्यॉरिटी के हेड़कॉर्टर्स ले जाया गया टॉचा के उनके अंडरग्राउंड तहखानों में मेरी आँखों पर बट्टी बांधी गई और फिर शुरू हुआ टॉचर्स का सिलसिला टॉर्चर्स वो सब को एग्जेक्यूट करने लगे करंट से आप चार साल जेल में रहे चार साल हाँ और जब आप निकले तो उतने कटर नहीं थे मैं मैं अब भी मुसलिम हूँ पर अब मैं कटर नहीं हूँ जब मैं जेल में था तो मैं वहाँ जिहादी टेररिस्ट मॉव्मेंट्स और इस्लामिस्ट मॉव्मेंट्स के कई नामी लोगों के साथ रहा वहाँ मुसलिम ब्रेदर हुट के एक लीडर को देखकर लगा कि ओ माई गौड अगर ये लोग कभी पावर में आए और खलीफा बन गए तो दुनिया जहन्म हो जाएगी अगर आइसिस का हसर पुरी दुनिया पर हो गया तो क्या होगा हमने जो खोशाली का खाब देखा था जो चाहा था उसे आज के दोर में दहशत गर्दी ने बरबाद कर दिया किया लगता है और कि गयामत का खियाल इतना लुपहता क्यों है? खाश कर इतने नोजमानों को? आपको लगता है आपकी डेस्टिनी पर आपका बस नहीं है जब लगता है कि आप आवास तक नहीं उठा सकते हैंängt तो ये बहुत लुभावना लगता है जबकि ये घलत है, आप डेस्टिनी के एजन्ट बन रहे हैं, तब लगता है कि आप आवाज उठा सकते हैं, आप हिस्ट्री बना सकते हैं थैंक यू, थैंक यू, बहुत जानकारी मिली, and I am glad you are here, थैंक यू, प्लाइशर दूर वालों के लिए गयामत की तरफ खिंचना शायद नैच्रूल चीज है, उनके लिए पाने को बहुत होता है, और मौचूदा हालात बलट भी गए, तो डरने की वज़ा बहुत कम होती है, लेकिन इसका फैलाव उससे कहीं से आता है, कल्चुरली हमें गयामत के लिए कड़वाहत भरा एट्रेक्शन दिखाई देता है, तकरीबन ऐसा मानो हमें इससे कोई सुकून मिलता हूँ, युनिवर्सिटी ओफ इलिनॉइ शिकागो में साइकोलोजी प्रोफेसर स्टुवर्ट शेंकमैन कयामत में हमारे सबकॉंशियस बिलीव की स्टड़ी कर रहे हैं। उनका मानना है कि ये शायद हमारे दिमाग में मजबूती से घर कर चुका है। सो आज जो हम कर रहे हैं वो ये कि हम अलग-अलग थ्रेट्स पर लोगों के रिस्पॉंसिस देख रहे हैं। क्योंकि ये लैब एक्सपेरिमेंट है, इसलिए वॉलन्टियर्स की मदद से होता है। इसके नतीजे को संभाला जा सकता है। कलाई पर बिजली के हलके जटके के साथ अचानक शोर सुनाई देता है। इलेक्ट्रोड्स लगी स्कल कैप और वॉलन्टियर्स के चेहरे पर लगे सेंसर्स, डर, दिमागी हरकत और उसके स्ट्रेस लेवल्स का रौ डेटा दर्च करते हैं। इन्हें जोड़कर वो चौकने के रिस्पॉंस को नापते हैं। देखिए लोगों के सामने जब कोई कंडिशन अचानक से आती है, यानि जब वो जानते नहों के हालात कब खराब होंगे तो दिल हरकते करता है, प्यूपियल्स बढ़ जाते हैं और धड़कने तेज हो जाती हैं। अब स्टुवर्ड कंडिशन बदल देते हैं। एक ऐसा जटका जिसका पहले से पता हो। इसे चौक एट वन कहते हैं और आपको काउंडाउन के एंड में एक शौक मिलता है। इस दर्द भरे मगर पहले से मालूम जटके पर एक अलग रियक्शन हुआ। बात हैरानी की है। लोगों के सामने जब कोई कंडिशन आती है तो उनके चौकने का रिस्पॉंस पहले से पता कंडिशन के मुकाबले कहीं ज्यादा होता है। बाड कंडिशन के आने का पहले से पता होना qualitatively एक अलग emotional experience क्रियेट करता है। ना पता होने के मुकाबले। तो अगर हम अपने mind को ये बता दें कि क्या होने वाला है तो हम उसे लेकर थोड़ा सा relax हो जाते हैं और हमारा mind भी comfort में होता है। दिमाग के इस mechanism से पता चल सकता है कि क्यों हम में से कई आने वाली कयामत में यकिन करते हैं। लेकिन इस से पता चल सकता है डूम्स्डे कर्ट्स की तरफ अंचाहे खिचाव का भी। लेकिन क्या अंत के बारे में पहले से बताना मुम्किन है। कुछ साल पहले कई लोग मानते थे कि उन्हें ये पता है। बशूर कहवत पर यकिन करें तो प्राचीन माया लोगों को लगता था कयामत की तारीख तैह है। सच्चाई का पता लगाने में आया हूँ उनकी प्राचीन राजधानी टिकाल में जो गौाटमाला में है। मैं स्टैनली गुंटेर से मिला जो मायन इंस्क्रिप्शन के दुनिया में लीडिंग डीकोडर है। तो यह है टेंपल अफ दे मास्क्स और दूसरी तरफ है टेंपल अफ दे जाएंट जैगवार। यह जगह सेंटर रही होगी एंशिंट सिटी ठिकाल का। वह वहां कबर के पत्थर जैसा क्या है। उन्हें हम कहते हैं स्टीले। क्या? स्टीले। और यह लगाए गए हैं मायन कैलेंडर की याद में। और यह डेडिकेटिड हैं अलग-अलग दौर को जैसे के हर 20 साल, हर 10 साल और स्पेशली हर 400 साल जो के अंत था ग्रेट बाक्टून साइकल का। बाक्टून साइकल के अंत का जश्ट मनाने वाले फेस्टिवल के आखिर में राजा कैदी की बली देता था। क्या यह कहा जा सकता है कि मायन्स मानते थे कि 2012 में दुनिया खत्म हो जाएगी? क्यामत आ जाएगी? कुछ साल पहले हमने सुना था कि 2012 में तेरवें बाक्टून के खत्म होने के साथ दुनिया खत्म हो जाएगी। यह माया की भविश्यवानी थी। यहाँ एक मॉनिमन्ट है। उसे देखकर बात और साफ हो जाएगी। यह है स्टेला टैन। आप देख सकते हैं यह एक किंग है। यह है उसका सिर। पंक लगी बड़ी सी पगड़ी। उसके कंधे। यह सारे जेवर। ठीक यहाँ पैरों तक। और नीचे आप देखें तो यहाँ पर एक कैदी है। यह है। उसका सिर। उसके दोनों हाथ और यह बली के लिए बंधा हुआ है। इसका कयामत से क्या लेने देना है भला। उसके लिए हमें यहाँ पीछे जाना होगा। ओके। आए। यहाँ एक डेट है जो हमें एक खास वक्त बताती है। यहाँ है 11 येर्ज और 360 डेज। फिर हैं तीन काटून्स हरे करीब 20 साल का त AD की। और अगर आपको याद हो तो 2012 में 13 बाक्टून्स खत्म हुए थे। लेकिन सबसे इंट्रस्टिंग बात यह है कि यह मॉनिमेंट सिर्फ इतना ही नहीं बताता। यह बताता है कि इससे उंची यूनिट्स के अभी 19 साइकल्स और हैं और उससे भी आगे 11 साइकल्स और हैं और यह ऐसे ही चलता है और हर एक यूनिट्स पहले वाली से 20 गुना बड़ी है तो इस मॉनिमेंट्स से पता चलता है कि 13 बाक्टून्स किसी गैलंडर का अंत नहीं था वो तो बस एक साइकल्स का अंत था इन साइकल्स की पूरी एक सीरीज में से जिनमें हर एक दूसरी से बड़ी है जैसे हम नए मिलेनियम की खुशी मनाते हैं उसी तरह माया ने 21 दिसंबर 2012 का दिन अपने कैलेंडर में एक बड़ी घटना के तौर पर दर्ज किया था यानि 400 साल के एक और चक्र का अंत इस पर जलूस निकाले जाते नाचगाना होता और बली दी जाती है अग कोई किया मत अई बिल्कुल नहीं आई उल्ल भी जिर्फ एक जुरुआद एक और फिर एक और फिर एक ऊपर और ऐसा ही चलता रहेगा फ्र अल verbessन इसे ही क्यों चलता रहेगा हमें माया का अंत मिला नहीं तो हमने उन्टे रहना होगा माया के वक्त को देखने के तरीके के बारे में सोचें, तो ये ध्याना आता है कि क्रिश्चियनिटी, जुडाइजम और इसलाम में दुनिया के अंत वाली सोच सब जगातों देखती नहीं है। इन धर्मों के लिए आखरी उम्मीद है कि ईश्वर इनसानों के दुनिया में दखल देगा, फैसला सुनाएगा और उन बुराईयों का अंत करेगा जो हमें अपने आसपास नहीं दिखती हैं लेकिन करोड़ों बिलीवर्स हैं जो दुनिया को उस तरह से नहीं देखते हैं। उनके मुताबिक समय का चक्र चलता रहता है, शायद हमेशा। क्यामत के माने क्या हो सकते हैं ये जानने के लिए मैं जा रहा हूँ इंडिया। उस दुनिया में जिसका अंत ही ना हूँ। हिंदू मानते हैं कि प्रलाय या कयामत हर कुछ अरब साल बादाती है। लेकिन हर अंत एक नई शुरुआत लाता है और दुनिया फिर से शुरू होती है। इसे कहते हैं एनलाइटनमेंट याने सत्यका बोध। इसका मतलब जानने के लिए मैं आया हूँ सारनात। यहां मैं दुनिया में सबसे सम्मानित बौध लामाओं में से एक से मिलूँगा। परम पावन ग्यावां करमापा। तिबती बौध्धों का मानना है कि करमापा नौसौ साल पहले रहे एक महान शिक्षक के सतरह में अवतार हैं। नमस्ते, आप इसे कंधे पर डाले तहूं। अब ठीक है। धन्यवाद। तैंक यूू। चलिए। आये चलें। आये। 1992 में एक हूली कमिशन नए करमापा की खोज में निकला था। और उसे ओगन ट्रिनली डोरजे मिले। जो उस वक्त इस्टन तिबबत में एक खाना बदोश फैमिली के साथ साल के बेटे थे। जुटपे के हिसाब से आपकी उम्र कम नहीं है। वो तो है। तो कैसा लगता है आप कैसे यानि यह ठीक है। एक तरफ ये अर्थपून है, दूसरी तरफ जिम्मेदारी का बोज है। लोगों की उम्मीदें मुझसे बहुत ज्यादा है। तीर साल की उम्र के लिहास से इनसे उम्मीदें कुछ ज्यादा ही है। कर्मापा को शिक्षा देनी होगी कि ज्यान कैसे पाया जाए। जबकि अभी वो खुद ही ज्यान की खोज में है। परमपावन मुझे थोड़ा सत्य के ज्यान के बारे में बताएं। अगर उसे पाना हो तो शुरुवात कैसे की जाए, मैं आपसे जानना चाहूंगा, अगर आप बताएं तो, ओ, सवाल मुश्किल है क्या, जी, काफी बड़ा चैनल है ये, मेरे खयाल से, पहले आपको, खुद को पहचानना होगा, मतलब आप कहां से आए हैं, आप कौन हैं, क् मैं सच के ज्ञान का थोड़ा इंट्रोड़क्शन चाहता हूं, बस इतनी रिक्वेस्ट है, मैं बस कोशिश कर सकता हूं, ठीक है, ओके, कोशिश करूँगा, ओके, आईए, कर्मापा ने बताया कि सच जानने का रास्ता है, मेडिटेशन यानि ध्यान, कयामत अगर इश्वर की इच्छा का जाहिर होना है, तो ध्यान का मकसद है, मेरी इच्छा का जाहिर होना, वैसे तो कई तरीके हैं मेडिटेट करने के, पर एक आसान तरीका है, अपनी सांस पर ध्यान लगाना, उस पर फोकस करना, ये वाला मैं जानता हूं, अपने मन को शान्त रखना है, आपको न तो बीते हुए कल में जाना है, नहीं आने वाले कल का सोचना है, इस पल में बस शांत बैठना है, अपनी सांस पर फोकस करना है, और बस इतना ही, चलिए, शुरू करते हैं, हाइए दिमाग को यादों, खयालों और भावनाओं से अलग रखना बहुत मुश्किल काम है, सिर्फ अपने होने पर ध्यान लगाना, शुरूरूल शांत होने के बाद, जो बचता है, उसे देखना ह। उत्वे के बच्याह थम्दों are you, उसे दोओ काम है पर प्रूरूरूरू прост pond Kipski दूरूरूरू पर ल्यान लगांत होने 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 हैं, होने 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 कैना शुरू शुरूरूश से अलगे कोने होने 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 वाइए कैसा लगा बीयोटिफुल है ना येस धन्यवाद मैं एक फिलोसॉफिकल कोश्चन पूछ सकता हूं फिलोसॉफिकल चलिए पूछे ये सवाल है बस्चिम वालों की सोच के बारे में कियामत के बारे में दुनिया का आंत जीवन का आंत बहुत धर्म में ऐसी कोई चीज है जब हर चीज थम जाए और इस दुनिया का आंत हो जाए और फैसले का दिन आ जाए देखिए हमारा मानना है के रोज कहीं न कहीं एक युनिवर्स की एंडिंग दूसरे की बिगिनिंग है अगर ऐसा नहीं है कि ये प्रलय या फिर कयामत जैसा है नो जज़्जमंटे ये शायद धोड़ा सा अलग है तो एक्चली आप ये कह रहे हैं कि I think एंड कभी नहीं आता बस चेंज आता है हाँ चेंज एक चीज खत्म दूसरी शुरू देखिए पूरी तरह से अंत जैसा तो कुछ होता ही नहीं है हाँ धन्यबाद थैंक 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 यू जब आप परमपावण करमापा जैसे इंसान से मिलते हैं तो मेरे खैल से जो चीज ये एक दम अलग से दिखती है वो है उनकी नमरता करमापा ऐसा मैसूस ही नहीं होने देते कि वो खुद को आपसे महान आपसे उंचा मानते हैं कि आपसे किसी भी तरह से बेतर है यहां वो बागी हम सब की ही तरह खोज में लगे हैं समझने की कोशिश कर रहे हैं कि हम यहां क्यों आए हैं सच को जानने की कोशिश में हैं ग्यान की खोज में हैं हरीकेन काट्रीना ने लुईजियाना में तबाही मचा दी थी जबरदस्त तबाही जैसी कभी दीखी नहीं गई थी कुछ को तो लगा कि क्यामत यहीं आने वाली है नियो औरलीन्स में मैं नियू औरलीन्स में कैट्रीना के कहर से बचे लोगों से मिलने आया हूँ यह जानने की उन्होंने क्यामत का सामना कैसे किया और इस से उनमें क्या बदलावाया नियू औरलीन्स में रहने वाले चाल्स और एंजिला मार सालिस अपने लोकल चर्च में है जो तूफान के वक्त एक पनाह गाह बन गया था तो यह काल्टन एविन्यू चर्च ऑफ क्राइस्ट है जहां आपने तूफान आने पर थोड़ा वक्त गुजारा था यहां आप कैसे आप पहुँचे थे हम यहां रात भर रुखने के बाद अगले दिन सुबा होने पर घर लोटने वाले थे और हमें रात भर तेज हवा चलने की आवासें आती रही शोर बहुत बहुत तेज था अमें हम बहुत डर गए थे और मैं अपने घुटनों पर बैठकर प्रे करने लगी और हम देख रहे थे कि पानी बढ़ता ही जा रहा है लग रहा था पानी अंदर नहीं आएगा लेकिन वो तो बढ़ता ही गया मार सालिस फैमिली सबसे कट चुकी थी तूटे बांध से अर्बों गैलन पानी अंदर आ चुका था तीन दिन बाद रेड क्रोस ने उनको वहां से निकाल कर पानी से घिरे एक पुल पर पहुँचाया जहां तूफान में बचे घबराई लोगों की भीर जमा थी वहां एकदम घुप पंधेरा था पानी के अंदर अलिगेटर्स और स्नेक्स वगरा थे वहां बीमार लोग थे वीर चेर्स पर बैठी आड़ते थी हमने वहां लोगों को ड्रक्स लेते ड्रक्स और गंस बेचते दिखा मुझे लगा जैसे शेतान अपनी असलियत दिखा रहा था वो वक्त बहुत खराब था बहुत खराब वक्त था वो या बड़े खौफनाक हालात थे और खौफनाक हालात लोगों से अच्छे से अच्छा और बुरे से बुरा काम करा सकते हैं बिलकुल उन हालात में आपने क्या किया? मैं एक मिनिस्टर हूँ मेरे सामने जीजिस की संताने थी तो मैंने इनसे कहा इस वक्त हमें लोगों का ध्यान कहीं और लगाना होगा हमें कुछ करना चाहिए और हमने गाना शुरू कर दिया इसके बाद तो लोग कहने लगे के ये गाना सुनाओ, वो गाना सुनाओ याद नहीं ये कब तक चला, हम कब तक गाते रहे पूरी रात पर हमें गॉड पर पूरा भरोसा था हम बस इतना जानते थे के गॉड हमें वहां से निकाल ले गए कैट्रीना ने न्यू और्लिंस के पाप नहीं दोए ये उपर वाले की सजा के तोर पर नहीं आया था इसने जखम दिये हाँ, लेकिन इसने लोगों की आँखें भी खोली जो बजा था उसे संजोने के लिए और मिल कर कुछ बेहतर बनाने के लिए मैं ये जानने के लिए निकला था कि अलग अलग धर्मों को मानने वालों के लिए कियामत के माने क्या है मैं हमेशा से इसे सब कुछ तबाह कर देने वाला दुनिया का अंत ही माना करता था लेकिन मैंने पाया कि कुछ लोग कियामत की रह देखते हैं वो अन्याय से छोटकारा पाना चाहते हैं, पीडा से मुक्ती चाहते हैं, एक बेहतर दुनिया चाहते हैं। Apocalypse, ये एक Greek word है, जिसके माने है पर्दा हटाना। ये लडाई की बात नहीं करता, ज्यान पाने की करता है। ये मौत की बात नहीं करता, ये दिलो दिमाग की वो दशा है जो हमारी मदद करती है सच को देखने में, ना कि दूर, कयामत यानि Day of Judgment की, जो अभी है, और यही है।